नमस्कार दोस्तों, आज हम राहु और बुध के बारे में बात करने वाले हैं कि अगर ये कुंडली में अलग-अलग हों और साथ में ये कहीं मंदे घरों में हो या इसके उलट ये दोनों एक साथ हों और मंदे घरों में हो तो क्या कंडीशंस, क्या नेगेटिव इफेक्ट जो है ये एक जातक के जीवन में लेकर आते हैं और ये कब किस कंडीशन में जो है मंदे कहलाए जाते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको प्रैक्टिकल के साथ करके बताता हूँ कि कैसे यहाँ पर देखिए, बुध के लिए मैंने यहाँ पे खाना लिखे हुए हैं, तीसरा, आठवां, नौवां, बारहवां खाना, और राहु के लिए पहला, पांचवा, सातवां, आठवां और ग्यारहवां खाना। अगर हम बुध की बात करें तो खाना नंबर तीन, खाना नंबर आठ, खाना नंबर नौ और खाना नंबर बारह। ये जो दो, ये खाने जो मैंने आपको टिक करके दिखाए हैं, ये वाले खाने बुध के लिए जो हो गए मंदे कहलाएंगे। अब मान लीजिए राहु की बात कर लेते हैं तो राहु खाना नंबर एक, खाना नंबर पाँच, खाना नंबर सात, खाना नंबर आठ और खाना नंबर ग्यारह। यहाँ पर जो होगा राहु Manda कहलाया जाएगा। अब हम दोनों को एक साथ जोड़ के देखेंगे कि मान लीजिए बुध भी आपका ऐसे ही मंदे घरों में है, जैसे कि ये रेड वाले डॉट्स मैंने लगा के दिखाए हैं आपको, यानी कि तीसरे घर में, आठवें घर में, नौवें घर में और बारहवें घर में। और इसके साथ साथ जो है राहु भी मंदे घरों में है, जैसे पहले घर में, पांचवें घर में, सातवें घर में, आठवें घर में या ग्यारहवें घर में। ये जो कंडीशन होगी, दोनों के दोनों ही मंदे होंगे, तब हमारे जीवन में कई तरह की दिक्कतें आएंगी। राहु और बुध, यानी कि जब हमारी बुद्धि और हमारी जो हमारी दिमागी लहरें ही कंट्रोल में नहीं होंगी तो हमारी लाइफ में कई तरह की दिक्कतें लेके आएंगी। ऐसे लोगों के जो होंगे, जो भी इनके जिनका बुध Manda है और राहु Manda है, ऐसे लोगों का अगर हम राहु के साथ देखेंगे, जैसे नाना नानी या फिर कोई बिजली महकमे में काम करना या फिर छत छत पर बोरियों का, कोयलों का जमावड़ा कर लेना, घर के आगे नाली या गरकी बना लेना, इन सब चीज़ों से राहु की मंदी जो है खुराक लेना, राहु से संबंधित काम काज करना, तब यहाँ पर मंदे राहु के साथ साथ मंदे बुध का भी असर आएगा, क्योंकि दोनों का असर जुदा जुदा नहीं होगा, दोनों का असर हमें एक साथ ही मिलेगा। तो इस केस में मैं आपको दूसरी कंडीशन दिखा देता हूँ। चलिए अब देखिए, मैं आपको डायरेक्ट lal kitab के जो पेज नंबर है 529, 529, वहां पर दिखाता हूं कि किस तरीके से यहाँ पे जो है वर्णन किया हुआ है राहु के बारे में। देखिए आप इन लाइनों को पढ़िए, जब बुध और राहु दोनों इकट्ठे, देखिए जब यहाँ पर राहु का ताल्लुक है, राहु का ताल्लुक बुध के साथ है। जब बुध और राहु दोनों इकट्ठे, ये देखिए ये लाइन पढ़िए, जब बुध और राहु दोनों इकट्ठे या दोनों में से हर एक अलहदा अलहदा मंदे घरों में, यानी कि मंदे घर, या तो दोनों इकट्ठे हों बुध और राहु, या दोनों अलहदा अलहदा यानी कि अलग अलग घरों में पर हों मंदे घरों में। जैसे कि बुध अमूमन के लिए तीन आठ नौ बारह जो मैंने अभी बताया आपको में Manda होगा, और राहु अमूमन यानी कि जनरली जो राहु जो होगा पहले पांचवें सातवें और आठवें घर में Manda होगा। तब इस केस में क्या होता है कि जेल खाना नहीं तो अस्पताल, पागल खाना या कब्रिस्तान या वीराना। ये लास्ट लाइन को आप पढ़िए, देखिए यहाँ पे यही लिखा है कि ऐसा इंसान जो है वह अपने दिमागी तौर पर उसको कुछ ना कुछ दिक्कतें होंगी, उसकी थॉट प्रोसेस, उसकी सोचने की शक्ति, ये सब चीज़ें बेकार होंगी और अस्पताल यानी कि उसकी हेल्थ के इश्यूज हो सकते हैं, पागल खाना या कब्रिस्तान या वीराना, यानी कि ऐसे लोगों की अमूमन जो उम्र होती है वो भी काफ़ी शक्की होती है, उनकी उम्र जो है बीमारियों में निकलती है, उनको फाइनेंशियल लॉस होते हैं जिनकी वजह से उनको मेंटल ट्रबल रहता है, उनकी जो है वैवाहिक जीवन खराब रहता है, उनको कई तरह की दिक्कतों का लाइफ में सामना करना पड़ता है। क्योंकि इन चीज़ों को अगर हम जो है जोड़ के देखें तो काफ़ी चीज़ें इनके साथ मिलती हैं। चलिए अब इसके बारे में और हम समझ लेते हैं कि इसमें जो है अगले पेज पे हम पहुंचते हैं 530 नंबर पेज पर। तो यहाँ पे जो लिखा है यानी कि जेल खाना, पागल खाना या दवा खाना तो ज़रूर मिलेगा। और अब इसको जो है कंप्लीट किस तरीके से और बताया, यानी कि चाहे कसूर हो ना हो, बीमारी ख्वाह हो ना हो, चाहे हो ना हो, मगर तकलीफ़ें जो है इंसान की जीवन में बेमानी तौर पे और मंदे खर्चे आम होंगे। अब यहाँ पे ये देखिए जो मैंने अंडरलाइन किया हुआ है, इसको आप ध्यान से समझिए कि यहाँ पर जो है इस केस में भी जब बुध और राहु मंदे हो जाते हैं तब इस केस में भी फौलाद का बेजोड़ छल्ला, फौलाद का बेजोड़ बेजोड़ छल्ला जिस्म पर मददगार होगा। और दोनों ग्रहों की आशिया या कारोबार, यानी कि दोनों ग्रहों की चीज़ों, जैसे कि बुध की आप जो है घर में हरियाली वगैरह और साथ में राहु के संबंधित कोयले वगैरह या फिर जो है गरकी वगैरह, बुध से मुराद बहन, बुआ, फूफी, मौसी, इनके साथ रहना, या फिर बुध से संबंधित कारोबार या राहु से संबंधित जैसे बिजली या महकमे का कारोबार जो हो गया, वह दीगर बुध के काम राहु मुराद, यानी कि राहु के जो कामों से अगर मुराद की जाए वो ससुराल, नाना नानी, बिजली खाना, जेल खाना और जो है करने से बुध राहु इकट्ठे ही गिने जाएंगे। तब इन कंडीशंस में जो है ये इकट्ठे गिने जाएंगे। तो ऐसे केस में जो है यहाँ पर ये रेमेडियल मेजर भी बनता है कि आप लोग जो है अगर मान लीजिए आपके बुध और राहु मंदे घरों में हैं या मंदे घरों में होने के बावजूद एक साथ भी हैं या फिर दोनों के दोनों अलग-अलग घरों में हैं पर मंदे घरों में हैं, तब आप जो है जैसे राहु के काम, जैसे राहु के काम हो गए, ससुराल से ज़्यादा संबंध न रखिए, ससुराल से ज़्यादा ना बिगाड़िए, नाना नानी के घर अगर रहेंगे, बिजली का काम करेंगे, जेल खाना वगैरह, इस तरह के काम जो अगर हम करेंगे और जो है घर में जो है राहु की आशियाँ की जो है चीज़ों को हम इकट्ठा करेंगे, तब यहाँ पर जो है राहु और बुध का जो है मंदा असर मिलना शुरू हो जाएगा। अब जो है हम इसके साथ साथ समझते हैं कि बुध के बारे में और क्या लिखा गया है। देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसको थोड़ा ध्यान से समझिए कि मान लीजिए जब बुध खाना नंबर एक में बैठा हो तो वो किस ग्रह का फल देगा? वो फल देगा सूर्य का। क्यों? क्योंकि वो सूर्य की पावर लिए बैठा होता है, सूर्य की तेज लिए बैठा होता है खाना नंबर एक में। अब खाना नंबर एक में अगर वो बैठा होगा बुध तो वो सूर्य की तरह मदद मदद रिजल्ट करेगा। अब कैसे रिजल्ट करेगा? मान लीजिए सूर्य ही खाना नंबर चार में बैठा हो तो क्या होगा? तो बुध जो खाना नंबर एक में बैठा है वो सूर्य का वो रिजल्ट देगा जो कि सूर्य खाना नंबर चार में बैठ के देता है। यहाँ पर ये चीज का आपको ध्यान रखना होगा कि खाना नंबर एक का बुध हमें सूर्य के साथ टैली करना है कि सूर्य अगर Manda है तो मंदे के रिजल्ट देगा बुध, खाना नंबर एक में बैठा हुआ अगर अच्छा है तो अच्छे का रिजल्ट देगा। अब इसके साथ साथ यहाँ पे लिखा है मंगल, तो मंगल यानी कि जब खाना नंबर एक में बुध बैठा हो और खाना नंबर नौ में बुध बैठा हो, खाना नंबर नौ में अगर मंगल बैठा हो, खाना नंबर एक में बुध, खाना नंबर एक में बुध और खाना नंबर नौ में मंगल, तो ये मंगल को खराब करेगा। यानी कि अमूमन किस ग्रह को बर्बाद करेगा, खास कर किस ग्रह को Manda करेगा जो कि उस वक्त खाना नंबर नौ में बैठ रहा हो। तो खाना नंबर एक का बुध खाना नंबर नौ में बैठे हुए मंगल को बर्बाद करेगा। अब उसकी जो है जानदार बेजानदार चीजों पर बुध का जो है Manda असर जाएगा। यहाँ पर खाना नंबर नौ में बैठा हुआ मंगल, जिसे आप सोचेंगे कि खाना नंबर नौ में बैठा हुआ मंगल एक अच्छे स्थान लिए बैठा है, पर उसके साथ साथ आपको बुध को भी देखना पड़ेगा जो कि खाना नंबर नौ, खाना नंबर एक में बैठ के खाना नंबर नौ के मंगल को बर्बाद कर रहा है। अब खाना नंबर दो में अगर जो बुध बैठेगा तो यहाँ पर जो है बृहस्पति के हालात का होगा, बृहस्पति जैसा टेपे में होगा वैसे वो रिजल्ट करेगा। मगर इसके उलट खाना नंबर नौ में बैठा अगर शुक्र होगा तो उसे वो बर्बाद कर देगा। शुक्र से संबंधित यानी कि धन, माया, आपकी वाइफ, आपकी जो है ओवरऑल हेल्थ, इन सब चीज़ों को वो बर्बाद करेगा। खाना नंबर तीन यानी कि बुध के अंदर एक ऐसी कैपेबिलिटी है कि वो जैसे हालात में बैठेगा, जैसी जगह में बैठेगा वैसा ही स्वरूप ले लेगा, क्योंकि बुध जो है छलावा है, कैसे भी जो है वो कॉपी करता है हर एक चीज़ को, और जिस जगह वो बैठेगा उस ग्रह की तासीर लेके, उस घर के मालिक की तासीर लेके वो रिजल्ट करेगा। अब यहाँ पर खाना नंबर तीन में अगर बुध बैठता है तो मंगल के जो फल देगा। अब मंगल कुंडली में कैसा है वो देखकर चलना पड़ेगा, मगर खाना नंबर तीन का जो बुध है वो Manda कहलाता है, जैसा कि हमने अभी समझा।
अब जो है इसके साथ साथ हम एक एग्जाम्पल छोटे छोटे में समझ लेते हैं कि अगर खाना नंबर तीन में बैठा होगा तो मंगल के हाल का होगा और शुक्र को बर्बाद करेगा। खाना नंबर चार में बैठा होगा तो राजयोग होता है और यहाँ पर जो है बृहस्पति के हाल को भी देखना पड़ता है राजयोग को समझने के लिए, साथ में चंद्रमा के हाल को भी। यहाँ पे चंद्र की जो रिजल्ट देगा, चंद्र की तरह वो बर्ताव करेगा, मगर खाना नंबर नौ में अगर उसी समय चंद्र बैठ जाए तो वो चंद्र को बर्बाद कर देगा। <clears throat> खाना नंबर पाँच में बृहस्पति के हाल की तरह वो बिहेव करेगा और सूर्य को बर्बाद करेगा अगर खाना नंबर नौ में सूर्य आ जाते हैं तो। <clears throat> खाना नंबर छः में वो केतु की तरह चलेगा और जो है केतु की तरह बर्ताव करेगा। अब खाना नंबर सात में अगर हम बात करें तो वो शुक्र और बुध दोनों की तरह बिहेव करेगा। खाना नंबर नौ में बैठे मगर शुक्र को बर्बाद कर देगा। ऐसे ही ये सारे चाहे तो एग्जाम्पल आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जैसे खाना नंबर आठ में मंगल शनि की तरह, खाना नंबर नौ में बृहस्पति की तरह, खाना नंबर दस में शनि की तरह और खाना नंबर ग्यारह में बृहस्पति की तरह, खाना नंबर बारह में जो है राहु की तरह, मगर खाना नंबर नौ में बैठे राहु बृहस्पति इनको बर्बाद करेगा। अब जो है यहाँ पे समझ लीजिए खाना नंबर तीन, आठ, नौ और ग्यारह, बारह, यहाँ पे जो मैंने अभी आपको एग्जाम्पल में समझाया कि इन घरों में बैठा हुआ बुध जो है मंदा, बेवकूफ, कोढ़ी, यानी कि ऐसा मल्ला जो अपनी ही बेड़ी खुद डुबा दे, ठीक है ना। ऐसा मल्ला, ये देखिए, ऐसा मल्ला जो खतरे के समय अपनी बेड़ी को खुद ही गोता लगा देने और आमदन की नाली में रोड़ा अटकाने वाला हो, ठीक है ना। ऐसा इंसान जो होता है अपनी लाइफ में कुछ बड़ी गलतियां कर लेता है, अपनी जो है समझ और सूझबूझ को सही ढंग से नहीं लगा पाता है अगर उसका बुध मंदा हो तो। बुध की बहुत इंपॉर्टेंस है, बुध को शक्तिमान कहा गया है lal kitab में। इन्हीं सभी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए आप लोगों के लिए मैंने ये पोस्ट बनाई। बाकी और हम एग्जाम्पल में समझ लेते हैं कि जैसे कि हमने समझा सारा कि बुध तीन आठ नौ बारह में मंदा, आपने समझ लिया कि किन हालात में ये मंदा है, अगर राहु भी साथ में मंदा है तो हमें क्या उपाय करना है, ठीक है। ये सब उपाय छोटे छोटे उपाय हैं जिनको हम जो है अब बुध की पालना हमें करनी पड़ेगी, बुध के उपाय करने पड़ेंगे, बुध को सही रखने के लिए उपाय करने पड़ेंगे। अगर बुध खाना नंबर तीन में है तो हमें जो है यहाँ पे लोहे की लाल गोली रखने के लिए बताया गया, खाना नंबर नौ में है तब लोहे की लाल गोली रखने के लिए बताया गया, खाना नंबर आठ में है तो यहाँ मंगल की सहायता लेने के लिए बताया गया है, खाना नंबर बारह में है तो यहाँ पे जो है मटकी या जो सिर के बराबर की मटकी को बुधवार बुधवार के दिन जल प्रवाह करिए, steel ka challa पहनिए। steel ka challa जो है आप दोनों केस में पहनेंगे, चाहे वो बुध बारह में हो चाहे मंदे राहु और मंदे बुध की कंडीशन आपके टेमे में बन रही हो, आपको ये स्टील का बेजोड़ छल्ला पहनना ही पड़ेगा, ठीक है। और इसके साथ साथ आप एसोसिएटेड यानी कि जुड़े हुए उपाय जरूर करिए, क्योंकि हमें जो है और भी उपाय साथ में मिला के करने होंगे, क्योंकि हमें इसके साथ साथ मंदे घरों में बैठे हुए बुध और राहु के जो और जुड़े हुए उपाय हैं उनको भी साथ ही साथ करना होगा।
तो दोस्तों I hope आप लोगों को ये पोस्ट पसंद आई होगी और आप लोगों ने इस पोस्ट से काफ़ी कुछ सीखा होगा। इससे पहले जो मैंने अभी बुध के छल्ले की वीडियो बनाई थी उसमें कुछ इन्फॉर्मेशन रह गई थी, तो मैंने सोचा ये इन्फॉर्मेशन भी इसके साथ ही डाल दें और आपको दो ग्रहों का कॉम्बिनेशन करके एक आपके लिए नई जानकारी बना के दी जाए। तो आप लोगों को ये पोस्ट अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और शेयर ज़रूर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि मेरे को हौसला मिल सके, मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ सके और मैं ऐसे ही आपके लिए नई से नई इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आता रहूँ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, नेक्स्ट पोस्ट में फिर मिलेंगे। नमस्कार।